आज का जो हमारा नए टॉपिक है वो Microsoft Excel 2007 से है जिसमें कुछ फार्मूला से जुड़ी बाते हम लोग करेंगे जैसे आप लोग देख रहे होंगे फार्मूला टैप के अंदर आपको कुछ टेक्स्ट फार्मूले दिख रहे होंगे जिसमें से आज हम आपको बताएंगी फार्मूला क्या होता है लेट फार्मूला क्या होता है और इसके बाद आपका यहां से लेट फार्मूला और लोवर फार्मूला क्या होता है एक पूर्पर फार्मॉले क्या होते हैं और क्योंडिनेट फार्मॉला क्या होता है यह चार-पांच फार्मॉले हैं आज आपको प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे किस तरीके से काम करते हैं एकसल के अंदर क्यों चीज़ अगर वैलु तो आपने जोड़ना गठा शीख लिया। लेकिन आप लोग किसी टेक्स का कैसे करते हैं, किसी टेक्स का चंटे हैं, कैसे left वाली value लेते हैं कैसे middle value को आप निकाल सकते हैं कैसे एक अठा data लिखा हो तो कैसे करेंगे जैसे आप लोग यहां देखिए आपके पास देखिए Mumbai एक text है और आपका जो pin code है एक value वैल्यू और text दोनों एक साथ लिखे गए हैं अगर कभी ऐसा होता है कि आपके पास ऐसे 1000 लोग का data हो 2000 लोग का data हो टेक्स्ट और वैल्यू और आपके मालिक ने कह दिया बिया city अलग हो जाए city का अलग data हो और pin code अलग हो जाए जिसे मेरे सिस्टम में देखिए आपके left formula ने क्या किया है आपके बुंबई को अलग छाट दिया है और उसको जो code है यानि जो pin code दिया गया है उसको अलग कर लिए excel में और mid formula ने क्या किया mid formula अपनी आवाज सकता अनुसार क्या करता है जितने टेक्स्ट आपको उठाने हो से पहले formula बारे में कौन-कौन formula पढ़ेंगे left formula हम पढ़ेंगे right formula पढ़ेंगे mid formula पढ़ेंगे और find formula पढ़ेंगे आगे और formula भी है दिखा देता हूं पहले में आपको क्या क्या हमें finish करना है आपके पास एक upper formula है देख लीजिए जैसे आपने upper case lower case पढ़ा होगा आपके पास यह lower case है यह किसी character को capitalize करने के लिए होता है और आपने यहां देखा कि आपके पास coordinate formula होता है तो यह formula क्या करता है अगर देखिए mister यहां अलग लिखा हुआ है आशोक सिंग अलग लिखा हुआ है और हमने कहा कहा कि अलग अग अगर आपने टाइप किया तो किसी टेक्स को जोड़ने का काम करता है coordinate formula जो होता है जे formula के दो टेक्स्टों को एक साथ जोड़ने का काम करता है आगे आते हैं बच्चू देख लीजिए और आपके पास एक proper formula होता है ये formula क्या करता है जब कभी भी कोई character एक word देखी पहला आप देख रहे होंगे कि आपके पास यहां देखिए ये वाला आसोक लिखा है जो आसोक आसोक देखिए सही लिखा है जबकि सिंग पूरा capital है आसोक का पहला character एक capital है और सारे स्माल है जब कि सिंग के देखी सारे word capital जी क्या करेगा सब समान करना चाहिए एक जिसे एक वर्ड होता है एक पहला वर्ड बढ़ा हो और सारे छोटे हों इस तरहीं कि सिंग में पहला करेक्टर जीसे यस बढ़ा हो और सारे अब हम एक करकी निकालते हैं तो पहला फार्मला लेट यूज करते हैं एक लेट लिखेंगे आप लिखेंगे आप से पूछता है कि जो टेक्स्ट है वो कहने का मतलब कहां पर है वो इस पर है तो आप इस पर क्लिक करिए आप से पूछता है कॉम माऑ करेक्टर यज़ी यार लिखा हुआय करेक्टर होता है आप इस में से कितने इपकर्ण नोट आप्स कितनोब है यह 6 है दो ढूँचार दो छहाए करेक्टर है तो आप क्या करेंगे शिक्स Short लेंगे और ब्रेकट्स को बंद करके एंटर मार देंगे अगर आपको यहां पे जरूरत थी कि आप यहां पे च्छार उठाना पांच उठाना तो आप उतने भी उठा सकते हैं ऐसा नहीं कि आप हर करेक्टर भी उठा सकते हैं दो करेक्टर भी उठा सकते हैं और आप यहां से एक करे और इसको अपने हिसाफ से ट्रैक कर लेगे तो आपके सारी कॉलम्स में अलग अलग आजाएगे अगर आपने यहां लिख दिया कोई दूसरा सहर का नाम लिख दीजिए चलिए लिख के दिखाते हैं अधी में लिख दिया यहां पे भोपाल लुक हूं दिखी भोपाल में पांच करेक्टर थे तो पांच ही उठकिया इसमें जब किस चाह सब्सक्राइब आगर यहां पर भोपाल में साथ हो जाते तो शैक्यों उठाता ना कि एक को छोड़ देता अपने दिखा देते हैं एक ब कि देखिए नहीं उठाया इसलिए हटा दिया क्योंकि उतने करेक्टर आल्रेड़ी उठा चुका है इसलिए नहीं उठा रहा है क्लेर वह आपके पास नंबर आपका रेक्टर जी कितने नंबर है यह यह भी है तो बस्क्स कर दीजी प्रैकर समंद करके इंटर मार देज़िए यह राइड से चैक उठाएगा आप साथ कर दीजी साथ में यह भी आ गया माइनस देखा आपने माइनस की जरूरत नहीं है तो भाई हम च्छाही ना लेकर चले उसकी क्या हो सकता है बस यहां से एंटर करिए और यहां से ड्रैकल लाइए कभी कभी डेटा एंट्री के जब काम करता है डेटा ओपरेटर तब इसकी जरूरत ब और टेब दोभाई है मं आप से इसमें से उठाना इसमें से उठाना है और कमा आपको स्टार्टिंग नंबर से से ट Originally से किने सटाना दो या तीन नंबर से एक के बाद जो नंबर आये उससे उठालें एक है सैन्क हैं एक मैं कबासर अब को पाता ओं तक य हम्यां वुख्या लेकिन यह स्पेस को भी मानगा तो दो गर लेते हैं हूच वैं समझेक। दो करना ही पड़ेगा क्यूंकि कि लेस्ट एक प्रिक्र करेक्टर से पमझ लेता है जितनेसे चलिए आगे बढ़ते हैं इससे देरे ढूर फार्मोले फिनिस कर ले रहा है कि आज आज हम लोग कुछ का बढ़े ले रहे हैं रखे लूक पढ़ाएंगे ते मैट्रिक के पढ़ा चुक है कुछ लॉजिकल के पढ़े हुए हैं जब कि हम लोग पढ़ाएंगे आपको लॉजिकल के फार्मूली यहां पढ़े हुए यह देखें यह ओ और इफ एंड यह सारे फार्मूले यहां पर देखिए है जिब कि आपको इनको सब पढ़ने होगे पिलाल हम लोग अभी इस पे काम कर रहा है अपको कोट्स पर इस नंबर पर यहां और यहां से थोन ना शॉटर कर गलत हैं और यहां से लूपरिबर करके एंटर आपका डी ति किस नंबर पर हैं अगर आप दीवन पे हैं तो अगर यहां पर अगर आप दिखें अगर आप यहां इसमाल में लिख देते हैं तो उसको जो नहीं समझ पाएगा तो क्याप्टल होगा तो क्याप्टल कोई समझ पाएगा ना कि इसमाल को नहीं समझ पाएगा जो कंडिसान आप वहां देंगे उसी करूं सार्जी चलेगे नहीं समय राद आएगा सब्सक्राइब करेक्टर नमबर पर पहले नंबर पर इसको तो आप देखी आपका जो करेक्टर है देखी पहला वर्ड यहां देख रहे होंगे आपका पहला वर्ड कैप्टल है और सारी समाल है आप चाहते हैं दिलाही जो लिखा हो कैप्टल में लिख जाए तो उसके लिए आप क्या करेंगे ऑपर का फार्मुला लगाए और इसकी उपर क्लिक करके ब्रैकट में देखा वाघ्ञा की जाएंग्ट पंकर के एंटर मार देखें सारे सहरों के नाम लिखेंगे में देख लीजा एधर इस सारे सहरो के नाम कैसे लिखे प्रफट्राइब और यहां यहां नागा सब्सक्राइब तुझे बहुत इंप्रटन फार्मुला आपके काम का है आप साई सब्सक्राइब करें साधोर करिए इसको लोट केस, इसमें तो पहला वड़े सक्ट लेकिन इसमें सारे वड़े इसमाल ॥े देगा देखें कैसे बहुत पढ़ने पर हम लोग यूज़ करेंगे इसको आगे बढ़ते हैं अब बात आ गई है कौन की नेट फार्मूले की इसका क्या यूज़ है जैसे मिस्टर आलाग लिखा जी आलाग लिखा हम चाहते की कठ्था लिख जाए उसके लिए क्या लगाना पर है कॉन की नेट फार्मूला टैप इसमें चाहिए इतने टेस्स जोड़ लो एक दो तीन सार इंफिन्टिव 255 करेक्टर मैक्समाम 255 इसको क्लिक करेंगे कॉमा लगाएंगे इसको क्लिक करेंगे प्रैकर्ड बंद करकें के एंटर rant देंगी ह ला है आधसर आधसर पस्री तैप मिस्तर ललग सो मिस्टर लगा सब नामों के लिए तो अग्मूस के लिए को ट्लिफटर बना नहीं होगी अगर मिस्टर आप भूला आते हैं वह आप डाल दीजे और पीछ दीजे आ जाएगा चलिए यह तो भी फिनिस हो गया और एक फर्मला और बचा हुआ उसको भी कवर कर लेते हैं प्रॉपर आप देखिए पहला वर्ड कैपिटल है यह देखिए विनोद कैपिटल में सारे लिखिए इसमाल में लिखा है तो यहां पर आएंगे प्रॉपर लिक करेंगे प्रॉपर प्रॉपर फर्मूला यह है अधा दबाएंगे यहां पर क्लिक कर दीजी प्रैकट को प्लोज करके एंटर माद देखिए आसोख सिंग अपर फैक्ट लिक गया जे पहला वर्ड सब के कैपिटल है और सारे वर्ड आगे समझ में तो आज आपने क्या क्या फिनिस किया आज आपने प्रॉफर फिनिस किया और आपने आज कोडिनेट फार्मूला फिनिस किया और आप आगे आ जाईए है और आप आज ने लोवर के सरा अपकर के सिनिस लोवर परải मलाख प्रॉम लाख और लिए अपर फारम लाख ेस्ट है फॉइंवर फार्मूला और आपके पास निट फार्मूल का जो राइट और लेफ्ट फार्मूला ठीक है इतनी सारी चीज़े क्लियर हो गई हैं मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर नेक्स्ट टॉपिक पर